नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में कुल 43 प्रस्तावों पर लगी मुहर। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में चल रही कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। Hemant कैबिनेट ने कुल 43 प्रस्तावों पर अपनी मुहर लगाई है। कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री के अलावा विभिन्न विभागों के मंत्री मौजूद रहे। Jharkhand में सरकार ने महिलाओं को रात में भी काम की स्वतंत्रता दी है। Jharkhand में अब महिलाएं नाइट शिफ्ट में काम कर सकेंगी। Hemant कैबिनेट ने Jharkhand राज्य लेखा लिपिकीय सेवा संवर्ग नियमावली को भी स्वीकृति दे दी है। वहीं विनोबा भावे विश्वविद्यालय के लिए गोला में 25 करोड़ 2 लाख की स्वीकृति सरकार ने दी है। रिम्स और फूलो झानो में कोरोना टेस्टिंग किट के लिए छः करोड़ पंचानवे लाख की घटनोत्तर स्वीकृति दी गई। वहीं राज्य के एक सौ नवासी उत्कृष्ट विद्यालयों में उनचालीस सौ साठ पदों के सृजन की स्वीकृति सरकार की तरफ से दे दी गई, जबकि अड़सठ सौ पचास आंगनबाड़ी केंद्रों को सक्षम आंगनबाड़ी के रूप में उन्नयन को स्वीकृति कैबिनेट से मिली है। सरकार ने Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक को राज्य मद से तीन करोड़ अड़तीस लाख तिरसठ हजार देने की स्वीकृति की। इसके साथ ही नगर निकाय और पंचायत चुनाव में आरक्षण की पात्रता तय करने के लिए राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को अधिसूचित किया गया है। शिक्षा परियोजना परिषद कार्यालय के बाहर आउटसोर्सिंग स्टाफ का हंगामा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के कार्यालय के बाहर आउटसोर्सिंग स्टाफ ने जमकर हंगामा किया। प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों ने कहा है कि सालों तक काम लेने के बाद नौकरी से हटाने का प्रयास किया जा रहा है। बता दें, Jharkhand एजुकेशन प्रोजेक्ट काउंसिलिंग के हजारों आउटसोर्सिंग स्टाफ ने Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के कार्यालय के बाहर हंगामा किया। हंगामा करने वाले कर्मचारियों ने बताया है कि हाल के दिनों में Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से आउटसोर्सिंग पर काम कर रहे कर्मचारियों की छंटनी की जा रही है। प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों ने बताया है कि परिषद की ओर से चिट्ठी निकालकर सभी कर्मचारियों से रोस्टर मांगा गया और उस रोस्टर में आउटसोर्सिंग पर काम कर रहे कर्मचारियों को शून्य बताया गया है। श्रावणी मेला को लेकर बनेंगे 44 अस्थायी ओपी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक सोमवार को Ranchi के धुरवा स्थित प्रोजेक्ट बिल्डिंग में हुई। इस बैठक में कुल 43 प्रस्ताव पर मुहर लगी है। इसके तहत जहां राजकीय श्रावणी मेला 2023 के मद्देनजर लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखने के लिए 4 जुलाई से 29 सितंबर 2023 तक 27 अस्थायी मेला ओपी और 17 अस्थायी यातायात ओपी के गठन की स्वीकृति दी गई। वहीं श्रावणी मेले के सफल आयोजन को लेकर 2210 चिकित्सा तथा लोक स्वास्थ्य, 110 अस्पताल तथा औषधालय तथा मेडिकल अस्पताल एवं सदर अस्पताल के तहत विभिन्न मदों में छः करोड़ सतासी लाख की राशि Jharkhand आकस्मिकता निधि से अग्रिम प्राप्त करने की स्वीकृति दी गई।
वहीं अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय Ranchi की स्थापना के लिए 120 से 150 एकड़ भूमि निन्यानवे वर्ष के दीर्घकालिक लीज पर उपलब्ध कराने के लिए अजीम प्रेमजी फाउंडेशन एवं राज्य सरकार के बीच विश्वविद्यालय की स्थापना के अतिरिक्त उसी भूमि पर मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल की स्थापना के लिए एमओयू में संशोधन की स्वीकृति दी गई। गुमला में डायन बिसाही के शक में सालो देवी की हत्या के 10 आरोपी गिरफ्तार। गुमला जिला अंतर्गत सिसई थाना के नगर चड़री टोली गांव निवासी सालो देवी की डायन बिसाही के शक में हत्या करने वाले 10 आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर सोमवार को जेल भेज दिया। आरोपी की निशानदेही पर हत्या में प्रयुक्त दो टांगी व एक लाठी भी बरामद की गई। एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने जानकारी देते हुए बताया कि सालो देवी हत्याकांड के मुख्य आरोपी निरंजन उरांव उर्फ रंजन सहित सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। 10 लाख का इनामी नक्सली कमांडर अरविंद गिरफ्तार। बिहार Jharkhand में 100 से भी अधिक बड़ी नक्सल घटनाओं को अंजाम देने वाला बिहार सरकार द्वारा घोषित 10 लाख का इनामी माओवादी कमांडर अरविंद भुइयां उर्फ मुखिया जी को बिहार के सुरक्षा बलों ने पलामू के मनातू क्षेत्र से गिरफ्तार किया है। इनामी नक्सली की गिरफ्तारी बिहार से सटे इलाके से हुई है। इस गिरफ्तारी को पुलिस जहां बड़ी कामयाबी मान रही है, वहीं माओवादियों के लिए यह एक बड़ा झटका भी माना जा रहा है। बता दें, कम उम्र से ही माओवादी दस्ते में सक्रिय अरविंद भुइयां मूल रूप से बिहार का रहने वाला है। गया जिला के विराज गांव का रहने वाला अरविंद भुइयां शुरू से ही कुशाग्र बुद्धि और तेज तराज था। गुमला पुलिस का खुलासा, राज्य के कई जिलों में अवैध हथियार के सहारे बैंकों की हो रही सुरक्षा। गुमला सहित कई जिलों में बैंक व कैश वैन की सुरक्षा में अवैध हथियार का उपयोग हो रहा है। साथ ही फर्जी लाइसेंसधारी सुरक्षा गार्डों को सुरक्षा में रखा गया है। इसका खुलासा गुमला पुलिस ने करते हुए दो लोगों को गिरफ्तार भी किया है। साथ ही भारी मात्रा में हथियार भी बरामद किया गया। पुलिस ने बैंक, एटीएम, कैश वैन के आर्म्स गार्ड एवं कुछ लोगों के पास से काफ़ी संख्या में अवैध बंदूक एवं गोली बरामद किया है। इन लोगों के पास से आर्म्स लाइसेंस भी फर्जी पाया गया। 12 पीस बंदूक, 12 बोर की तिरसठ गोली, 12 आर्म्स लाइसेंस, एक मोहर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट नवादा बिहार, दो मोबाइल व आई कार्ड बनाने का प्लास्टिक बरामद हुआ है। Hemant सरकार के खिलाफ आजसू का जुलाई में हल्ला बोल। आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश महतो ने सोमवार को पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम जिला के सभी पार्टी पदाधिकारियों के साथ पार्टी की संगठनात्मक समीक्षा बैठक की है। यह बैठक वर्चुअल मोड में आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता करते हुए सुदेश ने कहा है कि आजसू पार्टी 15 जुलाई से पहले प्रखंड स्तर पर किसान विरोधी नीतियों और व्याप्त भ्रष्टाचार के खिलाफ हल्ला बोल कार्यक्रम करेगी। इसके तहत पार्टी राज्य में संसाधनों की लूट, महिला उत्पीड़न, भ्रष्टाचार और किसानों के विषय पर आवाज़ बुलंद करेगी।
Jharkhand सरकार निकाय चुनाव की अड़चनों को खत्म करेगी। Jharkhand में निकाय चुनाव को लेकर अड़चन समाप्त करने की ओर सरकार बढ़ती दिख रही है। Jharkhand निकाय चुनाव में पिछड़ा वर्ग के लोगों को आरक्षण सुनिश्चित कराने के लिए Jharkhand राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को अधिकृत कर दिया गया है। इस संदर्भ में सोमवार को कैबिनेट की बैठक में निर्णय लिया गया। कैबिनेट की बैठक में इसके साथ ही तैंतालीस प्रस्तावों को मंजूरी प्रदान की गई। प्रमुख निर्णयों में अधिवक्ता कल्याण निधि में जमा होने वाली राशि का दोगुना होना शामिल है। इसके अलावा झालसा में प्रशिक्षकों को मिल रहा मानदेय भी संशोधित किया गया है। राजभवन और सरकार फिर से आमने सामने। Jharkhand में राजभवन और सरकार के बीच एक बार फिर तानातानी के आसार बनते दिखाई दे रहे हैं। विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने आरोप लगाया है कि राजभवन की बीजेपी के इशारे पर काम कर रहा है। Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने एक ट्वीट करते हुए कहा कि विधानसभा में विशेष सत्र बुलाकर आदिवासियों की पहचान सरना धर्म कोड को पारित कर राजभवन को भेजा, लेकिन राजभवन से बिल को लौटाया गया। वहीं उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को विधानसभा से पारित कर राजभवन को भेजा, वो भी लौटा दिया गया। राजभवन भी भाजपा के इशारे पर काम कर रहा है। उन्होंने ट्वीट के साथ जामताड़ा के कुंडहित में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता सम्मेलन का वीडियो भी टैग किया है। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत दो साल में मात्र छः हजार दो सौ बहत्तर युवाओं को मिल सका है लाभ। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत इस वित्तीय वर्ष में दो लाख युवाओं को जोड़ने का लक्ष्य बनाया गया, जबकि पिछले दो वित्तीय वर्ष में मात्र बासठ सौ बहत्तर युवाओं को स्वरोजगार के लिए ऋण मिला है। बता दें, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना Hemant सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। राज्य सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष में इस योजना से दो लाख युवाओं को जोड़ने का लक्ष्य तय किया है, मगर इस योजना की धीमी प्रगति ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। लक्ष्य को हर हाल में पूरा करने के निर्देश मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अपने पिछले समीक्षा बैठक के दौरान भी दे चुके हैं, मगर जटिल प्रशासनिक प्रक्रिया की वजह से इस योजना का लाभ लाभुकों तक पहुंचने में परेशानी हो रही है। योजना के मुताबिक 25 लाख तक का ऋण सरकार द्वारा रोजगार के लिए उपलब्ध कराया जाना है, जिसमें 40 फीसदी सब्सिडी या अधिकतम 5 लाख का अनुदान लाभुकों को मिलेगा, जिससे वो कारोबार कर सकेंगे। धन्यवाद।